हेलो दोस्तों, jee mains फर्स्ट अटेम्प्ट का रिजल्ट आने के बाद काफी सारे स्टूडेंट के दिमाग में बहुत सारे क्वेश्चंस आ रहे हैं। जनरली पूछा जाता है कि क्या सर हम सेकंड अटेम्प्ट में अच्छा कर पाते हैं, हमारा jee mains का पेपर बहुत खराब गया, Percentile काफी कम आई है, किस तरीके से हम इंप्रूव करें, क्या मैं इतना स्कोर कर सकता हूं। तो आज मैं आपको ऑर्गेनिक chemistry के लिए एक 21 दिन का चैलेंज देने वाला हूं। यदि आप इसको ढंग से सही तरीके से फॉलो करते हो तो आप jee mains के सेकंड अटेम्प्ट में जो अप्रैल में होने वाला है उसमें 99 Percentile स्कोर कर सकते हो। 21 दिन का, 21 दिन तक इस चैलेंज को आपको पूरा करना है, एकदम टाइम टेबल सही तरीके से बना के। तो सारी चीज मैं बता रहा हूं क्या चैलेंज है, किस तरीके से आपको क्या फॉलो करना है, राइट। यदि आप ऐसा कर पाते हो सही से तो डेफिनेटली ऑर्गन chemistry आपकी बहुत अच्छी हो जाएगी। तो अभी हम ऑर्गन chemistry का कर रहे हैं, उसके बाद इनऑर्गेनिक और बाकी अदर चीजों का भी हम देख रहे होंगे। तो आपको इस तरीके से एक टेबल बना लेना है, यहाँ पर लिखना है 21 डेज का एक चैलेंज, 21 दिन तक मैं हर हालत में ऐसा कर रहा हूँ। इस समय, इस समय क्या होता है कि जो स्टूडेंट्स हैं काफी सारे अननेसेसरी के थॉट्स आते हैं, सोचते ज्यादा हैं पढ़ते कम है। टेबल पे बैठे हैं तो एक घंटे यही सोच रहे हैं क्या हुआ, क्या पढ़े क्या नहीं पढ़े, तो वो सब चीजें आपको क्या करनी, बंद करनी है, ठीक है। ओवर थिंकिंग को बंद करना है। तो यहाँ पर इस तरीके से आपको एक टेबल बनानी है। इधर आप लिख लोगे 21 Day's Challenge, तो यहाँ पर डे 1, डे 2, डे 3, डे 4, डे 5, इस तरीके से डे 21 तक, है ना, 21 दिन तक। अब उसके बाद क्या करना है, यहां पर आपको लिखना है टॉपिक, ठीक है। देखो टॉपिक्स बेसिकली 21 टॉपिक्स हैं, आपको ये 21 दिन में कवर करने हैं, तो आप अपने अकॉर्डिंग भी आप इसको लिख सकते हो। मैंने जो बताया मैं पीछे आपको बता देता हूं। इस तरीके से आप देखो, है ना। तो जैसे मान लो आप डे 1 में बेसिक ऑर्गन chemistry कर रहे हो, डे 2 में स्ट्रक्चरल आइसोमर्स कर रहे हो, है ना, फिर उसके बाद डे 3 में आईपीएसी नोमेनक्लेचर कर रहे हो, फिर डे 4 में 5 6 7 8 ये जीओसी है, जीओसी को डिवाइड कर दो, इंडक्टिव इफेक्ट पढ़ो, फिर एक दिन रेजोनेंस और मेसोमेरिक इफेक्ट पढ़ो। रेजोनेंस और मेसोमेरिक अपने आप में बड़ा है, है कि नहीं है। उसके बाद आप हाइपर कंजुगेशन पढ़ो, देन कार्बोकैटायन, ये जो कार्बोकैटायन है इसकी स्टेबिलिटी के बहुत ज्यादा क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, रीअरेंजमेंट पॉसिबल होता है, jee mains भर भर के यहाँ से क्वेश्चंस पूछ रहा होता है, कार्बन फ्री रेडिकल इसके बारे में एक टॉपिक बना लो, ठीक है। देन एरोमेटिसिटी, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। एसिडिक और बेसिक स्ट्रेंथ, यदि इसके पीवाईक्यूज आप एनालिसिस करोगे तो देखोगे ढेर सारे क्वेश्चन जेईई एडवांस और मेंस में पूछे गए एसिडिक और बेसिक स्ट्रेंथ से। हाइड्रोकार्बन, ठीक है, तो इसको भी आप दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हो, एक बार में अल्किन्स पढ़ लो, उसके बाद अल्किन्स अल्काइन्स और एरोमेटिक का पढ़ लो। देन यहाँ पर स्टीरियो, स्टीरियो में ज्योमेट्रिकल आइसोमर्स, वो थोड़ा बहुत ओवरव्यू ले लेना, ज्यादा डेप्थ में जाने की जरूरत नहीं है। फिर उसके बाद practical organic chemistry, then haloalkanes और ये अल्कोहल्स, फिनॉल्स और ईथर। देन आपका हो सकता है एल्डिहाइड और कीटोन, चूंकि ये बड़ा चैप्टर है तो मैंने इसको दो पार्ट में डिवाइड कर दिया, एल्डिहाइड कीटोन्स, ठीक है। उसके बाद हम कार्बोक्सिलिक एसिड को कर सकते हैं। देन आपका सेवनटीन्थ है अमीन्स, एटीन्थ डे आपका बायोमोलिक्यूल्स, देन आपका पॉलीमर्स और ये chemistry इन एवरीडे लाइफ। और जो आपका 21वां दिन है उसमें ओवरव्यू जो भी आपने शॉर्ट नोट्स बनाए उसको प्रॉपर आपको रिवाइज करना है। अच्छा, जैसे आपका अलग अपना तरीका हो सकता है, ये मैंने चैप्टर्स कुछ टॉपिक्स इंक्लूड करके लिखे हैं, आप अपने अकॉर्डिंग जो भी chemistry का ऑर्गन chemistry का पोर्शन है वो आप लिख सकते हो। जैसे मान लो कुछ स्टूडेंट, जैसे मैंने यहाँ पे लिखा है हेलो अल्केन्स एंड हेलो अरीन्स, तो आप कर सकते हो S N one, S N two, है ना, ई वन, ई टू, उस तरीके से भी आप टॉपिक वाइज रिडक्शन ऑक्सीडेशन अलग अलग करके पढ़ सकते हो। तो ये मैंने अपना ओवरव्यू दे दिया कि 21 दिन का यदि मान लो आपको टॉपिक्स सिलेक्ट करना है तो आप किस तरीके से कर पाओगे, राइट। अब सुनो, जब आपने 21 डे का टॉपिक्स बना लिया है कि मुझे डे वन से लेकर डे 21 तक इस तरीके से फॉलो करना है, तो यहाँ पे आप लिखो क्या आपने उसकी थ्योरी कंप्लीट कर ली है, क्या आपने उसके नोट्स बनाए हैं, क्या आपने उसके शॉर्ट नोट्स बनाए। तीनों चीजें इंपॉर्टेंट है। थ्योरी का मतलब जैसे मान लो मैंने पढ़ाया आज बेसिक ऑर्गेनिक chemistry या फिर मैं आईपीएसी नोमेनक्लेचर पढ़ा रहा हूं, आपने उसकी थ्योरी देख ली और साथ साथ आप उसके नोट्स भी बना रहे हैं। ध्यान रखना, कुछ स्टूडेंट वेट करते हैं ना पीडीएफ मिली, पीडीएफ ठीक है, अननेसेसरी कुछ छूट गया तो बाद में ले सकते हैं, लेकिन अपने हाथ से लिखे हुए नोट्स बहुत ही ज्यादा अच्छे होते हैं, बहुत ही ज्यादा, सबसे बेस्ट वही होता है, अपना अपना ही होता है। तो आपने यहाँ पर क्या किया, नोट्स बना लिए प्रॉपर, ठीक है, थ्योरी आपने देख ली वन शॉट के थ्रू। उसके बाद जब पूरा चैप्टर पढ़ जाए तो एक बार फटाफट जो नोट्स हैं उसको रिवाइज करो, ज्यादा टाइम नहीं लगता, पांच दस मिनट लगते हैं। फिर पंद्रह बीस मिनट में यहाँ पर शॉर्ट नोट्स रेडी कर लो, एक पेज में पूरा चैप्टर को समराइज कर दो। शॉर्ट नोट्स में पूरा कुछ नहीं लिखना, जो नोट्स में लिखा है वो सब शॉर्ट नोट्स में नहीं लिखना है, शॉर्ट नोट्स में वही चीज लिखनी है जो क्या है आप भूल रहे हो बार बार, है ना, जिनको याद होना काफी जरूरी है। कोई इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स होगा, इंपॉर्टेंट फॉर्मूलाज हो गए, जैसे मान लो यहाँ पर इंटीग्रेशन सपोज पढ़ रहे हो मैथ्स में तो पूरे फॉर्मूलाज लिख लिए, और chemistry में डिसाइड नेम रिएक्शन पढ़ रहे हो तो उनके लिख लिए। जैसे मान लो आपने अल्कोहल्स, फिनॉल्स और ईथर किया तो उसमें काफी सारी प्रिपरेशंस, केमिकल रिएक्शंस आ रही होती, तो छोटा छोटा लिखो, रिएक्टेंट, रिएजेंट और प्रोडक्ट, इस तरीके से आप शॉर्ट नोट्स बना सकते हो, राइट। तो ये आपको टिक मार्क करते हैं, हाँ मैंने किया है, किया है, किया है, ठीक है, किया है, किया है, किया है, तो ये पूरा का पूरा इक्कीस दिन तक चलना है, ठीक है। ज्यादा टाइम नहीं लगेगा इसमें, ऐसा तो है नहीं कि पूरा दो चैप्टर हम एक दिन वगैरह, छोटा छोटा चैप्टर है, ज्यादा टाइम नहीं खा रहे होंगे, और एक्चुअली थोड़ा बहुत आपने पहले भी पढ़ रखा है। इसके बाद जब ये हो जाए, जैसे सेम डे वन में आपने थ्योरी पढ़ ली, नोट्स उसके बना लिए, शॉर्ट नोट्स भी बना लिए, और थोड़ा बहुत क्वेश्चंस हम क्लास में प्रैक्टिस कर ही रहे होते हैं। इसके बाद आपको 25 एमसीक्यू उसके लगाना है, वो भी विद इन टाइम। आप टाइम सेट कर दो, एक घंटा है, हमको इसके 25 एमसीक्यू सॉल्व करने हैं, ठीक है, 25 एमसीक्यू सॉल्व करना, बहुत सारा मिल जाता है ना, तो आप अनअकैडमी पे भी अवेलेबल है, तो वहां पे आप कर सकते हो, राइट। जब आप 25 एमसीक्यू सॉल्व करें तो ऐसा नहीं सॉल्व करके स्कोर देख के छोड़ दो, यहां पर लिख लो कि जो हमने टॉपिक वन टेस्ट दिया उसमें आउट ऑफ 100 25 इंटू फोर, ठीक है, आउट ऑफ 100 कितने मार्क्स आपके आ रहे हैं। मान लो एक में आया आपके 74 मार्क्स, ठीक है, तो यहाँ पे लिखो। फिर आपने जब दूसरा टेस्ट दिया उसमें मान लो आपके आ रहा है 86 या 85, देन आपके आ रहा है 93, देन आपके आ रहे हैं 76, देन आपके आ रहे हैं 88, देन आपके आ रहे हैं 98। इस तरीके से आपका कुछ भी स्कोर यहाँ पर लिखा जा सकता है। ये क्यों जरूरी है? तो आपको एक तो ये स्कोर ये बताएगा कि कौन सा टॉपिक हमने पढ़ा है उसके बाद भी क्वेश्चन नहीं बन रहे, कौन सा टॉपिक आसान था, इजीली स्कोर जैसे 93 आ गया, कम पढ़ा हो गया, कौन सा टॉपिक में बहुत कम टाइम लगा है लेकिन स्कोर अच्छा आ रहा है, कोई ऐसा चैप्टर होगा जिसको बहुत ज्यादा पढ़ लिया लेकिन फिर भी इतना ज्यादा कंफ्यूजन है कि उसके क्वेश्चंस बन ही नहीं रहे, स्कोर काफी कम हो रहा है। तो ये सब आपको यहां पर ये बता रहा होगा, ठीक है। अब यहां तक चीजें खत्म नहीं हुई, इसके बाद एनालिसिस करो। जैसे मान लो ये जो था 74 आए तो कहां पर कमी रह गई, मैंने इनकरेक्ट को करेक्ट पढ़ लिया, क्वेश्चन हमारा गलत हो गया, तो ये सिली मिस्टेक हमको अवॉइड करनी है।
एल्डिहाइड बनना था, हमने एसिड बना दिया। तो ये हमको याद रखनी है कि ऐसी कंफ्यूजिंग रिएक्शंस है, तो उसको फिर जाके देखो, ऐसा नहीं छोड़ दो वहां पर, ये चीजें जरूरी है, बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत ही सिंपल है। ऐसा नहीं कि इसमें बहुत ज्यादा एफर्ट डालना पड़ेगा, एक दो मिनट का काम है, बस नोट ही तो करना है। नोट करोगे तो आपके सामने आप पूछ पाओगे क्या मैंने 21 दिन तक इतना एफर्ट डाला था, ये बताएगा कि आपका स्कोर आया या नहीं आया। क्योंकि ऐसे तो गलत फहमियां रहती है, हम 24 घंटे बिजी रहते हैं, एक्चुअली उसमें से काम कितना कर रहे हो वो इंपॉर्टेंट है ना, है ना, एफिशिएंसी कितनी है, ठीक है। तो अब यहां पर जब आप एनालिसिस कर रहे हो, जैसे मान लो इसमें 93 मार्क्स आपके आ गए, तो आप इजीली हाँ कॉन्फिडेंट हो कि ये टॉपिक मैंने पढ़ लिया है और इसके क्वेश्चंस मुझसे बन रहे हैं। तो हो सकता है आपका ऐसे मान लो एल्डिहाइड, कीटोन्स और कार्बोक्सिलिक एसिड वाला चैप्टर है, उसमें नेम रिएक्शन बहुत सारी हैं और आपका स्कोर वहां पर मान लो आ रहा है 55, तो आप बोल सकते हो कितना भी पढ़ने के बाद इसमें स्कोर बहुत कम आ रहा है, तो इस चैप्टर को मैं लास्ट में पढ़ूंगा क्योंकि इतना बड़ा चैप्टर है, इसकी बजाय मैं छोटे छोटे चैप्टर कर लूंगा, biomolecules, polymers, chemistry, everyday, score तो आ रहा है 88 90 टच कर रहे हैं, ठीक है। तो वो सारी चीजें लिखते जाओ। फिर यहाँ पर देखो कौन सा बिग टॉपिक था वो पता चल रहा होगा, कौन सा आपने पढ़ा है फ्री मार्क्स नहीं आ रहा है, कौन सा बस देखा हुआ है मार्क्स आ रहा है, तो काफी सारी चीजें इसमें होंगी। तो ये ऑर्गन chemistry के लिए पूरा का पूरा एनालिसिस है। अब यहां पर जो लिख रहे हो ना वो क्या आपके दिमाग में सेव रहेगा कि ऐसी गलतियां मैं नहीं करना है। जनरली क्या होता है, मैं जब क्विज ले रहा होता हूं, अभी मैंने एक दो क्विज ली थी है ना Special Classes पर, तो वहां पर स्टूडेंट बोलते सर वो इनकरेक्ट में पढ़ नहीं पाया था, मैंने क्वेश्चन को गलत पढ़ लिया। भाई क्यों, माइनस वन तो मिलेगा आप क्वेश्चन गलत पढ़ोगे तो, यस और नो। तो वो चीज क्या है आपके दिमाग में सेव हो जाएगी भाई ये गलती करनी ही नहीं है, उसने इनकरेक्ट लिखा, उसने नॉट करेक्ट लिखा, उसने फॉल्स लिखा, ये सब चीजें, ठीक है, आप ध्यान नहीं दे रहे होते हो। तो ये सब चीजें जब भी आप पढ़ोगे तो एकदम क्वेश्चन जैसे ही पढ़ोगे आपके दिमाग में क्लिक हो जाएगा और रहेगा समय तक हाँ कि हमको इसका आंसर बताना है जो सही नहीं है, ठीक है। तो ये सारी चीजें यहां पर लिखते जाओ। अब यहां पर थोड़ा सा ये जब सब सारी चीजें हो जाए, 21 डे का आपका चैनल खत्म हो, जो चैलेंज है वो कंप्लीट हो जाए, इसके बाद ना आपको एक दो काम और करने हैं। ऑर्गन chemistry के दो तीन फुल टेस्ट देके देखो, दो तीन, ठीक है, बहुत है क्योंकि आपको और भी पढ़ना होता है, उसका रिवीजन तो करते हो, दो तीन आपको मॉक टेस्ट देने हैं और ओवरऑल आपको स्कोर चेक करना है कि ओवरऑल कितना स्कोर आपका आ रहा है, ठीक है। तो यदि आप इस तरीके से इसको फॉलो करते हो तो I hope कि जो आपका ऑर्गन chemistry वो बहुत अच्छा हो जाएगा। तो इसी तरीके की दूसरी चीज में इनऑर्गन में क्या फॉलो करना चाहिए, किस तरीके की, क्योंकि तीनों पोर्शन अलग अलग है, फिजिकल chemistry का सीन अलग है, इनऑर्गन chemistry का सीन अलग है और ऑर्गन chemistry का सीन अलग है। तो क्या क्या वहां पर करना पड़ेगा तो मैं इसके बाद बता दूंगा, जैसे ही आप ये 21 डेज का चैलेंज आपका कंप्लीट होगा इसके बाद हम उसको देख रहे होंगे, ठीक है। तो सारे लोग कमेंट सेक्शन में ये लिख देना कौन कौन इस चैनल को एक्सेप्ट करने वाला है, कौन कौन इसको फॉलो करेगा। तो कमेंट सेक्शन में आपका कमेंट आना बहुत जरूरी है, जिससे मुझे पता चल जाए कि हाँ आप लोग इसको फॉलो कर रहे हैं। ये छोटी छोटी स्ट्रेटेजीज होती हैं जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट होती हैं प्रिपरेशन के लिए, क्योंकि यार देखो पढ़ तो सारे लोग रहे हैं, बारह तेरह लाख पंद्रह लाख तक jee mains एस्पिरेंट्स होते हैं, जेई का एग्जाम दे रहे होते हैं, अपीयर्ड होते हैं, ठीक है।
अब सिलेक्शन कुछ ही का होना है, ठीक है, मटेरियल भी इजीली एक्सेस हो जाता है, ऐसा नहीं सिर्फ आप ही पढ़ रहे हो, बाकी लोग भी पढ़ रहे हैं, तो कहाँ कमी रहेगी, वो ऐसा नया क्या कर रहे हैं कि कम आउटपुट दे रहे हैं, मतलब थोड़ा सा एफर्ट लगा रहे हैं और आउटपुट उसका ज्यादा मिल रहा है। तो वो सब चीजें डिपेंड करती हैं स्ट्रेटेजी पर। तो टाइम टू टाइम मैं आपको दे रहा हूँ, इसको आप फॉलो करते रहिएगा। तो फिलहाल आप कमेंट सेक्शन में लिख दीजिएगा कि चैनल, जो चैलेंज एक्सेप्टेड, ठीक है, मैं इसको फॉलो करूंगा और 21 दिन बाद आप मुझे बताना कितना इंप्रूवमेंट आप में हुआ है। और ये जो कुछ स्टूडेंट को डाउट हो रहा है थ्योरी वगैरह के रिगार्डिंग, थ्योरी कहाँ से क्या करें, तो मैं जो सीरीज चला रहा हूँ उस सीरीज को आप फॉलो कर सकते हो। ऑर्गन chemistry का क्रैश कोर्स, तो अभी तक हमने उसमें सिर्फ दो ही चैप्टर देखे हैं, बीओसी और आपका स्ट्रक्चरल आइसोमर्स टॉपिक्स हैं बेसिकली, चैप्टर तो एक ही है। और इसके बाद हम शुरू कर रहे हैं आईयूपीएसी, क्लियर है। तो ये सारी चीजें आप फॉलो करते रहो, डेफिनेटली डेफिनेटली आप chemistry में बहुत अच्छा स्कोर कर पाओगे यदि तीनों पोर्शन में फिजिकल chemistry, इनऑर्गेनिक chemistry और ऑर्गेनिक chemistry में ऐसा आप कर लेते हो जो मैं चैलेंज आपको आगे बता रहा हूं, तो आप 99% 99 Percentile chemistry में आसानी से ला सकते हो, ठीक है। तो चलो फिर अपन मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।